होने वाली है। तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। आप देखिए कि साज सज्जा जिस तरीके के आभूषण उन्होंने पहने हैं बेहद खूबसूरत, और कई जगहों से ये आभूषण जो है वो एक साथ बनकर तैयार हुए और इस पूरी मूर्ति में भी आपको ब्रह्मांड जो है वो नजर आएगा और वही दिखाने की कोशिश। और आप देखिए कि यहाँ पर पूरी साज सज्जा श्याम वर्ग में आपको अपने श्री राम जो है वो नजर आ रहे हैं और उन्हीं के ठीक नीचे यहाँ पर वो मूर्ति जिसने अपने आप को इस मंदिर में पाने के लिए खुद कितना इंतजार किया लंबे समय से। ये मूर्ति उस टेंट में रही जिसके दर्शन शायद आपने किए होंगे, लेकिन आज उस नई मूर्ति जिसका प्राण प्रतिष्ठा आज किया गया इस मंदिर में, ये मूर्ति अब सदियों तक रहने वाली है। इस मूर्ति को इस तरीके से बनाया गया, जिन पत्थरों से इसको उकेरा गया हजार साल तक ये बिल्कुल ठीक ऐसे ही रहने वाली है। कोई इसको यहाँ पर टस से मस नहीं कर सकता, ऐसी चीजों से इसको बनाकर तैयार किया गया है। और इस वक्त जो आप तस्वीरें देखिए, श्याम वर्ग में आपको श्री राम नजर आ रहे हैं, उनके आभूषण बेहद खूबसूरत, उनके हाथ में धनुष नजर आ रहा है और एक हाथ वो देश को आशीर्वाद दे रहे हैं, सनातनियों को आशीर्वाद दे रहे हैं। और आज जिस तरीके से तमाम बड़े लोगों ने यहाँ पर कहा कि सनातन की एक नई नींव जो है एक बार दोबारा उसकी नींव रखी गई है और ये माना गया कि बाईस जनवरी के बाद जो सनातनियों की सोचने की, फैसला लेने की शक्ति और अपनी जो भी यहाँ पर भाव है वो दिखाने की शक्ति बेहद ज्यादा बदलने वाली। अब आप कभी भी विदेश जाएंगे, इस देश से बाहर निकलेंगे, आपको एक अलग सम्मान महसूस होगा, क्योंकि जो लड़ाई जिसकी वजह से कई बार देश में लोगों को कई चीजें सुननी पड़ी कि अपने ही देश में अपने ही भगवान के लिए जो लड़ाई हमने लड़ी वो आज समाप्त होती है, क्योंकि वो श्री राम जिनके लिए हम लोगों ने लड़ाई की और साथ ही साथ ये संघर्ष किया, वो आज अपनी जगह पर अपने मंदिर में प्रभु श्री राम विराज चुके हैं। बेहद खूबसूरत श्याम वर्ग की ये मूर्ति जिसको आपको बता दें कि बड़ी मेहनत से बनाया गया। कई लोगों ने यहाँ पर इसको मूर्ति को तैयार करने में मदद की है, कई लोगों ने सोच विचार किया कि किस तरीके से ये जो पूरी मूर्ति बनी, और ये मूर्ति इतनी नॉर्मल नहीं है। आपको बता दें पूरा ब्रह्मांड इसमें है, विष्णु के दस अवतार आपको इसमें नजर आएंगे और साथ ही साथ सूर्य देवता आपको नजर आएंगे, शेषनाग, ओम, स्वास्तिक, शुभ लाभ, हर चीज आपको इस मूर्ति में नजर आने वाला है। जब भी आपको मूर्ति सामने से देखने का मौका मिलेगा तो आप ये पाएंगे कि कितनी खूबसूरत ये मूर्ति। और पीएम मोदी भी खुद को रोक नहीं पा रहे हैं, बार बार इस मूर्ति की ओर देखने से बार बार वो पलट कर उस मूर्ति को देख रहे हैं जिसका इंतजार उन्होंने किया था। और उनके साथ ही यहाँ पर योगी जो है वो भी मौजूद है, राज्यपाल भी यहाँ पर मौजूद है, मोहन भागवत यहाँ पर मौजूद है, जो एक एक कर कर यहाँ पर जो चीजें दी जा रही है, पुष्प उन्होंने यहाँ पर अर्पित किया। और जो छोटे रामलला के जो पहले से जो मूर्ति मौजूद थी उसके भी दर्शन आप करिए। और साथ ही इस वक्त यहाँ पर आप देखिए कि मंत्र उच्चारण का जो दौर है वो अभी समाप्त नहीं हुआ है और सूरज ढलने तक इसी तरीके का कार्यक्रम जो है वो अयोध्या में होता रहेगा।
लगातार jansatta पर आप तस्वीरें देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर बार बार हम आपको दिखा रहे हैं कि कितने खूबसूरत श्री रामलला यहाँ नजर आ रहे हैं और अलौकिक ये दृश्य और उतना ही खूबसूरत ये पल भाव विभोर करने वाला। कई लोगों की आंखों में आंसू आएंगे क्योंकि किसी ने ये सोचा नहीं था कि आज का दिन इतनी जल्दी जो है दो हज़ार उन्नीस के बाद जिस तरीके से कोर्ट ने जब कहा कि यहाँ पर मूर्ति जो है वो बनाई जाएगी, उसके बाद ये पल इतनी जल्दी आ जाएगा, ये किसी ने नहीं सोचा था। और उसके बाद ये पल आया और बार बार हम आपको यही दिखा रहे हैं कि कितने खूबसूरत और कितने प्यारे श्री राम लग रहे हैं कि बाल स्वरूप में उनकी ये मूर्ति तैयार की गई और उसके बाद अपने आभूषणों के साथ, पूरी साज सज्जा के साथ, रंग बिरंगे फूलों के साथ वो बेहद खूबसूरत लग रहे हैं। और कमल और कई चीजें जो है पीएम मोदी उनको चढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं, खुद को वो रोक नहीं।